हेलो फ्रेंज इस जर्स फ्रॉम सामेंजर्स हेरन मेकप अकैडमी मुंबाई सलाम नमस्ते ससी काल दोस्तों आज फिर आया हूं आप लोगों के पास में एक और नया एपिसोड लेकर के और आज का भी जो एपिसोड है वो भी डिवीजन का है और इसके उपर एक वीडियो बन मेसेज़े आते हैं वो बोलते हैं कि हम लोग जब हेरकट करते हैं तो उसमें हमें क्या-क्या चीजों की जरुवत परती है कौन-कौन से चीजों को हमें अपने माइंड में रखना होता है तो आज मैं आप लोगों से बात करने वाला हूं गाइडलाइन के ओपर सेक्शन बह गाइडलाइन को यूज करना होता है आज मैं आप लोगों को बताता हूं इसमें हम लोगों को गाइडलाइन यूज करने होती हैं तीन तरीके की सबसे पहले ट्रेवलिंग गाइडलाइन को मूविंग गाइडलाइन भी बोलते हैं और ट्रेवलिंग गाइडलाइन में बेस और वहां पर layering create करती है तो उसको हम लोग बोलते हैं traveling guideline basically हम लोग ने यहां पर इस तरीके से guideline को create किया और उसी को ही हम लोग follow करेंगे जो भी हमने पहला decide किया length decide किया उसी को हम लोग follow करते हैं और उसके उपर हमारी बहुत सारी वीडियो बनी हुई है इसके उपर हम लोग की round layers आप देख सकते हैं long round layers की video देख सकते हैं तो इसमें transient length square layers यह जितने भी हेकत्स हैं यह उनके उपर हम लोगों ने जो use किया था वो traveling guideline को use किया था अभी हम लोग बात करते हैं stationary guideline stationary guideline का मतलब होता है कि एक ही के उपर सारे बाल suppose मैंने यहाँ पर guideline create किया और उसी के उपर हम लोग सारे के सारे बाल लेके आ रहे हैं जहाँ आगे से लेकर पीछे तकक, इसमें आगे से लेकर पीछे तक कर आगे अम लोग बाल काट रहे हैं। तोसस्का मतलब यह है कि इसमें लीरिंग भी जादा आ रही हैं और जो लैन्ठ इसको भी हम लोग रिटेन कर रहे हैं तो इसको हम लोग बुलता है stationery guideline वेदर आप उसको आगे लें जैसे हमारा face framing haircut है उसको तो हमारे 1.5 million views आए हैं आप लोग जरूर देखिए का बहुत ही अच्छा haircut है और बहुत काम आने वाला है अगर आप लोगों ने नहीं देखा है और बहुत सारे cuts हम लोग ने किये हैं stationary guideline के ओपर stationary guideline जादातार हम लोग one length के लिए use करते हैं आप हमारी shack haircut की वीडियो देखिए उस पर भी हम लोगों ने use किया है stationary guideline अब भी हम लोग बात करते हैं over direction overarching के भी दो पाइस हैं over direction forward मतलब पीछे से अगर हम लोग बाल आगे के आ रहे हैं तो उसको скоро बोलेंगे over direction forward और हम आगे के बाल लोगों को पीछे लेके जा रहे हैं तो उसको बोलते हैं over direction behind हम लोग उसको पीछे लेके जा रहे हैं तो यहां पे भी हमारे काफी यह कच कुए हैं ओवर डिरेक्शन फॉरवर्ड पर भी बिहाइंड में भी बैसिकली यह हम लोग करते हैं जो पार्ट हम लोग ट्रेवल कर रहे हैं जैसे अभी मैंने बात किया स्टेशनी गाइडलाइन सपोस्पोस फेस्ट्रिमिंग हेरकट अगर आप देखेंगे हमारा तो इसको हम लोग बोलते हैं ओवर डिरेक्शन फॉरवर्ड तो पीछे के बालों को आगे लेकिया है तो ओवर डिरेक्शन फॉरवर्ड और आगे के बालों को पीछे लेके गए तो इसको हम लोग बोलते हैं ओवर डिरेक्शन बेहाइंड आपको यह वीडियो समझ में आया हो तो आप बिल्कुल कमेंट बॉक्स पर लिखें हम लोग पढ़ेंगे और कोशिश करेंगे कि आपको इसके उपर भी वीडियो बना करके दें पूने में हैं और बहुत सारी जगाओं पर जैसे बिहार में हैं बिहार के पटना में हैं यूपी में हैं और बहुत सारी जगाओं पर चन्नाई में हैं तो बिल्कुल अगर आप लोग को भी कोर्स करने हैं तो इसी नंबर पर वाट्सेप करें और वाट्सेप पर आपको आंस lockdown के बाद में हम लोग प्लान कर रहे हैं आपको और अच्छे offers देने के लिए keep in touch और देखते रहे हैं सारी वीडियो और अपनी लाइफ को बैटर करते रहें thank you so much for watching this video love you India take care bye जय है जय भारत